नमस्कार। कुछ लोग ऑयस्टर मशरूम की ट्रेनिंग लेने के लिए हमारे पास आने वाले हैं, उसी की तैयारी कर रहे हैं अभी हम लोग। भूसे को ड्रम में डाल दिया, उसके बाद पानी को छान करके ड्रम में डालेंगे। ड्रम के ऊपर छलनी और कपड़ा लगा दिया है। अब हम पानी डाल रहे हैं। पानी में फॉर्मलिन मिला रहे हैं और अब पानी में बेविस्टिन मिला रहे हैं। इस पानी के घोल को ड्रम में डाल दिया। उसके बाद जितना ड्रम में जगह बची है उतना हम पानी डालते जाएंगे। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें लेटेस्ट अपडेट्स के लिए। ड्रम में पानी ऊपर तक भर दिया है और अब खाखले को ऊपर तक भिगा रहे हैं। उसके बाद इसको ढक देंगे। वो हरी इसके बाद इसको कस के रस्सी से बांध देंगे। इसको अब 18 घंटे तक हम इसी तरह से रखेंगे। उसके बाद इसको खोलेंगे। इस 18 घंटे हो चुके हैं। अब हम खाखले को बाहर निकाल रहे हैं। दीपक जी और अभिलाष जी आ गए हैं।
दबा दो इसको, दबा दो थोड़ा।
पानी यहीं पर चढ़ जाए इसमें।
आप भी ऑनलाइन अपने घर पर बैठे हमसे ट्रेनिंग ले सकते हैं या हमारे फार्म पर आ कर के भी हमसे ट्रेनिंग ले सकते हैं। कोई दिक्कत नहीं।
इसमें डाल देंगे।
खाखले को ड्रम से निकालने के बाद धूप में रखना ज़रूरी है, उससे उसकी नमी बहुत अच्छे से मेंटेन हो जाएगी। ड्रम में से सारा खाखला निकालने के बाद धूप में उसको ज़रूर रखना चाहिए।
इसमें डालना है।
हम्म। अब ड्रम की सफाई कर रहे हैं हम, ताकि अगली बार काम आ सके ड्रम। जिन बैग्स में से पॉलीथीन हटा दिया था उन पर स्प्रे कर रहे हैं हम। दोनों हाथ से खाखले को अच्छे से दबाएं, पानी की एक बूंद भी गिरनी नहीं चाहिए, हथेली गीली हो जानी चाहिए। उसके बाद खाखले के ऊपर बेविस्टिन पाउडर डालना है सब तरफ। उसके बाद बेविस्टिन पाउडर जो डल गया था उसकी मिक्सिंग करनी है सारे भूसे में। ये स्पॉन है ऑयस्टर मशरूम के, इनको अलग-अलग किया जा रहा है और उसके बाद अब बैग हम भरेंगे। अगले वीडियो में हम आपको आगे का प्रोसेस दिखाएंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में।